नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss. जितने कॉन्फिडेंस के साथ ये वेलकम ग्रीटिंग मैंने दिया है, मैं उतना ही ज़्यादा नर्वस था, क्योंकि मैं अपने ये छिला हुआ अंडा वाला सूरत या जो थोबड़ा है वो आपके सामने लाने से कतरा रहा था, क्योंकि मैं अच्छी भली दाढ़ी थी, थोड़ा एक्सपेरिमेंट करने के चक्कर में वो ज़ीरो जो रहता है उसका ट्रिमर का, वो मतलब मैंने देखा ही नहीं, वो पूरी धड़ से उधड़ी चली गई। अब क्या करते हैं भैया, पूरा साफ करना पड़ा। तो प्लीज़ कोई हमें छिला हुआ अंडा या फिर फूला हुआ सिंगाड़ा या फिर साबूदाना जो पानी में गला दिया जाता है, फूल के कुप्पा हो जाता है, तो हमारा थोबड़ा जब वो कुप्पा लग रहा होगा। फीलिंग ऐसी आ रही थी मुझे जैसे शूर्पणखा की नाक जब कट जाती है तो वो मुंह छुपाए छुपाए घूमती है। ऐसे ही मैं बोल रहा था अपनी वाइफ से कि यार मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं वीडियो बनाऊंगा, मैं किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं बचा। लेकिन लेकिन वीडियो तो बनाना ही था ना, क्योंकि महेश भट्ट की बड़ी बेटी यानी कि Pooja Bhatt, महेश भट्ट की बेटी हूं मैं, मेरी आवाज़ ऐसी ही है। जिस अंदाज में कल Pooja Bhatt ने बड़े दबंग अंदाज में बोला कि मैं महेश भट्ट की बेटी हूं, और काफ़ी बड़े-बड़े डायलॉग भी दिए कि इंसान बड़ी-बड़ी बातें करने से बड़ा नहीं बनता है, इंसान बड़े काम करने से बड़ा बनता है, आईना तोड़ देने से चेहरा दुरुस्त नहीं हो जाता है। काउंटर में Alia sidiqui भी बोलती है कि ऊंची आवाज़ में बात करने से आपकी बात में वजन नहीं आ जाता है। उसके बाद फिर इसका Pooja Bhatt का वापस से वही कि मैं महेश भट्ट की बेटी हूँ, मेरी आवाज़ तो ऐसी है। तो ये Pooja Bhatt, फलक और अविनाश, ये तीनों ना कल इतने गलत गए हैं। एंड जिस तरह की हरकतें कल फलक ने, इसने Avinash Sachdev और Pooja Bhatt, ये तीनों कान के कच्चे हैं। इन तीनों की बातें जब भी मैं सुनता हूं तो मेरे माइंड में वही वो सुपर थर्टी पिक्चर का एक सीन याद आ जाता है कि इतना गलत कोई कैसे हो सकता है। Pooja Bhatt ने ऑलरेडी अपना मन बना लिया है कि बेबिका हर चीज़ में सही होगी, जिया हो या अभिषेक हो, वो किसी भी चीज़ में सही हो ही नहीं सकते। अब जब ये एपिसोड शुरू हुआ था, वो गाना वाना जहां पर manisha Rani ने क्या ताबड़तोड़ डांस किया था। वैसे मनीषा की ये जो जेड के साथ मेला बाबू मेला बाबू मेला सोना सोना, ये हरकत अगर हम छोड़ देना तो मनीषा काफ़ी डिसेंट है, मतलब इन टर्म्स ऑफ अपना ओपिनियन रखने में जिस तरह से उसने सही का साथ दिया था, जो कि एपिसोड के एंड में हमने देखा, जहां पर ये बेबिका ने कैसा फेमिनिज्म और वुमन कार्ड खेला था, ट्रक बोल दिया, बॉडी शेम कर दिया, लेकिन वो खुद क्या बोलती है ये चीज़ वो कभी किसी को नहीं बताती। और एक तरफ की कहानी सुन करके Pooja Bhatt, महेश भट्ट की बेटी, Avinash Sachdev जो कि दुनिया भर का नॉलेज लेकर के चल रहा है, और फलक नाज जो कि अपने भाई को इंसाफ दिलाने के लिए मीडिया से भिड़ गई थी। फलक नाज जब bigg Boss OTT में आई तो मैंने थोड़ा सा क्रिटिसाइज किया था कि भाई ऐसे लोगों को क्यों लाया जाता है, बट अब कहीं ना कहीं मैं बिग बॉस की टीम को thank you बोलना चाहूँगा कि हमें फलक नाज, उसकी अपब्रिंगिंग, उसकी मेंटेलिटी, उसकी फितरत देखने को तो मिल रही है कि वो कितनी दूध की धुली है। इतनी नेक्स्ट लेवल की फेक है ना ये फलक नाज, कहीं ना कहीं फलक नाज साबित तो कर रही है कि उसका भाई शीजान कोई दूध का धुला नहीं था, जिसको कि उस समय मैंने एक बेनिफिट ऑफ डाउट दिया था कि नहीं यार ये फैमिली जो है ना इन्हें फंसाया जा रहा है, बट अब जिस तरह से फलक नाज हर बार गलत चीज़ का साथ देती है, ये फलक नाज जो कि शायद उस कॉन्वर्जेशन का हिस्सा नहीं थी और अविनाश वो खुद भी शायद उस कॉन्वर्जेशन का हिस्सा नहीं था, लेकिन इन लोगों ने दूर बैठ करके सुन लिया था कि जिया ने कहा कि भाई तूने पिलो मेरे मुंह पर मार दी। जब ये एपिसोड शुरू होता है ये मनीषा के डांस वगैरह के बाद, तो जो एक दिन पहले वीकेंड का वार था वहां पर हमने देखा ही था ना कि बेबिका उठती है और पिलो जो एकदम झिड़क करके चली जाती है, जो कि इसकी जिया की गोद में आकर के गिरता है। फिर जिया एक्ट करके दिखाती है तो वो पिलो जो रहता है वो आलिया के मुंह पर लगता है, जिसके बारे में मैंने कल एक्ट करके बताया भी था कि मुझे क्यों मारा, मुझे क्यों मारा। वहां पर ना जिया ने बिल्कुल नहीं कहा था कि मेरे मुंह पर पिलो मारा। ये जब कॉन्वर्जेशन चल रही थी अविनाश की, जब वो बार बार कह रहा था नहीं तूने बोला है, तूने बोला है, और अविनाश ने कह दिया तो फिर पूजा और फलक भी वही मान लेते कि हाँ अविनाश कह रहा तो सच बोला होगा। जबकि जिया जिसकी गोद में वो पिलो आकर के गिरा था और उसके बाजू में आलिया बैठी थी, बार बार ये दोनों कहे जा रहे थे कि नहीं हमने नहीं कहा कि मुंह पर मारा, मुंह पर मारा, लेकिन इसने अविनाश ने तो पहले से ही डिसाइड कर लिया था और उसकी देखा देखी फलक और पूजा इन तीनों ने पहले से ही मान लिया कि जिया झूठ बोल रही है, बेबिका ने मुंह पर नहीं मारा था। भाई मुंह पर मारने का तो उन्होंने कहा भी नहीं था। जब ये कॉन्वर्जेशन हो रही थी तो मैंने एक दिन पुराना जो एपिसोड था, वो जो इंसिडेंट था, उसे बार बार देखा। आप चाहें तो अपनी तसल्ली के लिए खुद भी कल का एपिसोड देख सकते हैं। ये बेबिका जो कि काफी घमंड में थी, एकदम तुनक मिजाजी से उठती है, हट करके उस अंदाज में वो पिलो जो रहता है उसे एकदम जैसे दुत्कार करके गधा लात मार दे, उस अंदाज में वो पिलो जो रहता है वो जिया पर जाकर के गिरता है, मुंह पर नहीं उसके चेस्ट पर जाता है, फिर वो उसकी गोद में गिर जाता है। एंड इस दौरान जिया बोलती है क्या बदतमीजी यार, वो पिलो मेरे पे फेंक के गई है। उसने एक बार भी नहीं कहा था कि पिलो मुंह पर मारा, लेकिन अविनाश, फलक और पूजा तीनों कान के कच्चे हैं, ये तीनों चुगलखोर चाची हैं। अगर पूजा, फलक और अविनाश अब भी किसी को सेंसिबल लग रहे हैं तो भैया भगवान ही आपका भला करे। क्लियरली दिख रहा है कि एक वन साइडेड नैरेटिव ये Pooja Bhatt, फलक और अविनाश चला रहे हैं। और जैसे कि वीकेंड का वार में सलमान ने कहा ही था ना, सिस्टमेटिक ब्रेन वॉशिंग, कैसे ऑडियंस को ब्रेन वॉश कर रहा है ये अविनाश, पूजा, फलक। और पूजा को क्या कि सलमान और मेकर्स एकदम हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, तो फिर पूजा ने अगर कुछ कह दिया तो बाकी घर वाले भी हाँ में हाँ मिलाने लगते हैं। तो कैसे एक सिस्टमेटिक तरीके से फेक नैरेटिव थोपा जा रहा है ऑडियंस के ऊपर Pooja Bhatt, अविनाश और फलक के द्वारा। हकीकत में ये तीनों चुगलखोर चाचियां हैं और इनके साथ ना वो बेबिका नाम का एक घटिया पदार्थ भी आ चुका है। मतलब ये चार लोग की चांडाल चौकड़ी बन चुकी है। वैसे बिग बॉस के हर सीजन में हम देखते हैं दो गुट या दो ग्रुप बन जाते हैं, एक ग्रुप बहुत ही ज़्यादा घटिया जाता है जिसे चांडाल चौकड़ी, कचरा क्लब या गंदगी क्लब का टैग अक्सर मैं दे देता हूं। एक ग्रुप जो रहता है वो थोड़ा डिसेंट रहता है, हालांकि वो कोई दूध के धुले नहीं रहते हैं, लेकिन एटलीस्ट ये चांडाल चौकड़ी से तो बेहतर ही रहते हैं। अब जो दूसरा ग्रुप है जिसमें कि आलिया है, आलिया तो मतलब क्या ही बताया जाए यार, वो या तो ट्यूबलाइट है, वैसे थ्री इडियट को मैंने थंबनेल में रखा है, आलिया को आप फोर्थ इडियट बोल सकते हैं। ये आलिया इतनी नेक्स्ट लेवल की मंद बुद्धि है कि नॉमिनेशन टास्क उसे पल्ले नहीं पड़ी, वो जेंट्स के वॉशरूम में जाकर के नहा लेती, फिर बोलती मैं भूल गई। शायद वो वाकई में भुलक्कड़ है या फिर एक्ट कर रही है, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो शायद हकीकत में ट्यूबलाइट है, भुलक्कड़ तो नहीं बोल सकते, ट्यूबलाइट बोल सकते हैं। आलिया को चीज़ें या बातें समझ में थोड़ी देर से आती हैं। जहां नॉमिनेशन टास्क में बिग बॉस ने क्लियरली कहा था कि एक पर्टिकुलर कंटेस्टेंट जैसे तीन लोग नॉमिनेट कर देंगे, यानी तीन लोगों की तरफ से बल्ब जल जाएंगे तो वो बंदा नॉमिनेशन में आ जाएगा। तो ये मैडम जिनका कि बेबिका से छत्तीस का आंकड़ा चल रहा है, ये बेबिका को नॉमिनेट ही नहीं करती हैं और कहती मैं तो भूल गई, मुझे लगा था कि ये बजर एक ही बार दबाना। अरे यार कौन उठा के लाया इस आलिया जैसे मंद बुद्धि को बिग बॉस के अंदर, जिसे ना गेम पल्ले पड़ता है ना कुछ पल्ले पड़ता है। हालांकि आलिया जो है ना, इन्हें शायद हमें ज़्यादा झेलना नहीं पड़ेगा क्योंकि ये जिया के साथ साथ नॉमिनेशन में आ चुकी हैं और जिस तरह से एपिसोड के स्टार्ट से और नॉमिनेशन टास्क में जिस तरह से इन्होंने करारे जवाब दिए हैं Pooja Bhatt को, एंड इस सीजन का हालांकि ये सेकंड वीक ही चल रहा है, लेकिन इस सीजन का एक इतिहास है छोटा सा कि Pooja Bhatt से जो बंदा पंगा लेता है डायरेक्टली वो बंदा निकल जाता है। जैसे कि पुनीत, जिसके अगेंस्ट Pooja Bhatt ने बोला था हम सेफ फील नहीं कर रहे हैं, ये ऐसा है ये वैसा है, निकालो इसको, बिग बॉस ने निकाल दिया। उसी तरह से Pooja Bhatt ने यहाँ पर कड़े शब्दों में लताड़ करके रख दिया था आलिया को। ऑल्दो आलिया ने भी करारे जवाब दिए थे, लेकिन Pooja Bhatt ने अगर जिसके खिलाफ एक फर्म स्टैंड ले लिया है तो वो बंदा बंदी निकल तो जाता है। पुनीत को निकाल दिया बिग बॉस ने, अब यहाँ पर आलिया भी चली जाएंगी। आलिया शो में रहे ना रहे कोई खास फर्क पड़ता है नहीं, इन्हें ना टास्क पल्ले पड़ती है ना कुछ पल्ले पड़ता है। जहां पर मुखर होकर के बोलना है वहां पर वो बोल नहीं पाती हैं, फिर बाद में बोलती है अरे ऐसा करना था वैसा करना था। तो आलिया शो में रहे ना रहे कोई फर्क नहीं पड़ता। इससे पहले कि भैया मैं फ्लो फ्लो में भूल जाऊं, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब भी। हाँ, तो ये जो एपिसोड था ये शुरू होता है वही जैसे कि मैंने कहा कि वो पिलो वाली जो चर्चा चल रही थी, अविनाश जा जा करके इसको पूजा को फलक इन सबको कन्विंस कर देता है कि जिया झूठ बोल रही है, जबकि एक्चुअली में झूठ बोल रहा था अविनाश और उसके झूठ को भर भर के सपोर्ट कर रही थी पूजा और फलक। आप कॉन्फिडेंस देखें इसका Pooja Bhatt का, हाँ हाँ उसने बोला था, हाँ उसने कहा था मुंह पर, you know Cyrus, नहीं साइरस नहीं था, साइरस तो अपना वो वॉशरूम वगैरह साफ करने के झाड़ू वगैरह करने में लगा था। साइरस भी आलिया जैसा ही है, शो में रहे ना रहे कोई इंपॉर्टेंस कोई कंटेंट कुछ भी नहीं आता उनकी तरफ से। तो हम बात कर रहे थे जिस तरह से ये अविनाश ने झूठ बोला और उसके झूठ को ब्लाइंडली सपोर्ट कर दिया फलक ने, वो फलक जो कि सिर्फ सच्चाई का साथ देती हैं, वो Pooja Bhatt जो महेश भट्ट की बेटी हैं, वो Pooja Bhatt जो डायरेक्टर हैं, वो Pooja Bhatt जो लोगों को बोलती हैं कि बड़ी बड़ी बातें करने से कोई बड़ा नहीं बन जाता। कुछ बड़े हैवी हैवी शब्द टाइप के बोल दिए थे इन्होंने Pooja Bhatt ने कि you are not what you say, You are what you do, आपके एक्शन से पता चलता है। तो Pooja Bhatt आपके एक्शन से पता चल रहा है कि आप एक नल्ली डायरेक्टर थी। क्यों आपके जो पिताजी हैं वो अच्छी फिल्में बनाने के बजाय सॉफ्ट पॉर्न बनाते फिरते हैं। Pooja Bhatt जो कह रही थी वो महेश भट्ट की लड़की है, तो कौन सा महेश भट्ट? वो महेश भट्ट जिसने फिल्मों में इरोटिका, सॉफ्ट पॉर्न, इन सारी चीज़ों का एक इंट्रोडक्शन दे दिया बॉलीवुड के अंदर, या फिर वो महेश भट्ट जिसका लड़का राहुल भट्ट, जिसने कि 26/11 के हमलावरों की मदद करी थी, जो कि एक हेडली करके था, जो कि सारी रेकी कर रहा था, लोकेशन वगैरह तलाश रहा था, सारा डेटा वो पाकिस्तान में अपने आकाओं को भेज रहा था। और ये महेश भट्ट जो कि कांग्रेस के टुकड़ों पर पलता था, कैसे इसने 26/11 के हमले को आरएसएस की साजिश के नाम से एक भगवा रंग दे दिया, एक अलग ही ट्विस्ट दे दिया। लेकिन इसका खुद का लड़का जो कि 26/11 के हमलावरों को कहीं ना कहीं मदद कर रहा था, उसके ऊपर ना महेश भट्ट ने कभी कुछ बोला, ना ही Pooja Bhatt कुछ बोल पाएंगी। तो कितना फर्जी और फ्रॉड और गद्दार एंटी इंडियन है ये नालायक भट्ट लोगों का खानदान। और उस फर्जी, फ्रॉड और गद्दार खानदान की ये Pooja Bhatt अपने बाप के साथ लिपलॉक करती हैं और इनका बाप बुढ़ापे में रिया चक्रवर्ती के साथ लिपलॉक, आलिंगन ये सब करता रहता है। तो आप समझ जाएं कि भट्ट खानदान की क्या औकात है, उनकी क्या क्रेडिबिलिटी है, उनकी क्या हैसियत है। और लेकिन उसके बावजूद इतनी बड़ी बेशर्म है ये Pooja Bhatt की दुनिया भर के लोगों को क्लास, डिग्निटी और 17 तरह के ज्ञान देती है। मतलब सूप बोले तो बोले, छलनी क्या बोले, जिसमें खुद पचासों छेद। एंड ये Pooja Bhatt जो कि खुद को डायरेक्टर बोलती हैं, जिन्हें पूजा जी पूजा जी बोल बोल करके सब सम्मान देते हैं, Pooja Bhatt किसी तरह के सम्मान की हकदार नहीं है। Pooja Bhatt साबित कर रही है कि वो महेश भट्ट की लड़की है, जिस वजह से उसे फिल्में मिली, फिल्मों में काम मिला, वो डायरेक्टर बन गई। अदरवाइज Pooja Bhatt में ना किसी इंसान को परखने की समझ है, ना बात करने का तरीका है, सिर्फ आई मी my self घमंड में रहती हैं। क्योंकि अगर Pooja Bhatt वाकई में एक डायरेक्टर हैं तो एक डायरेक्टर जो रहता है उसे किरदारों की समझ रहती है, उसे फीलिंग्स की समझ रहती है। एक डायरेक्टर जो रहता है वो पूरा एक ओवरऑल पिक्चर देखता है, ना कि बेबिका ने जो बोल दिया उस पर यकीन कर लिया, ना कि अविनाश ने जो बोल दिया उस पर यकीन कर लिया, ना कि फलक ने जो बोल दिया उस पर यकीन कर लिया। अगर Pooja Bhatt खुद को वाकई में स्मार्ट, इंटेलिजेंट मानती हैं, घर में सबसे उम्र दराज बुजुर्ग मानती हैं, तो उन्हें दोनों साइड की स्टोरी सुननी चाहिए या नहीं सुननी चाहिए? ऐसा कौन सा बुजुर्ग है, ऐसा कौन सा डायरेक्टर होता है जो एक साइड की ही स्टोरी सुन ले और एक जजमेंट बना ले, हाँ हाँ जिया झूठी है, अभी अभिषेक भी गलत है, सब गलत है, सही कौन है? अविनाश तू सही है, फलक तू सही है, बेबिका तू सही है। इनफैक्ट जब एपिसोड का जब एंड होने वाला था, ये नॉमिनेशन टास्क वगैरह सब हो गई थी, और जब Alia sidiqui से अभिषेक बोलता है कि मेरा तो खून खोल गया था, तुमने बेबिका को नॉमिनेट क्यों नहीं करा, तो आलिया बोलती कि यार खून तो मेरा भी खोल गया था, लेकिन क्या है ना वो भूल गई थी। अब इसी कॉन्वर्जेशन के दौरान ये बेबिका इनिशिएट करती है पंगा और कहती है चाणा कौआ गू पर ही बैठेगा। उसके बाद भी अभिषेक काफी पेशेंस रखता है, लेकिन ये फिर भी लगी रहती है। तब वो बोलता है ट्रक, अब बेबिका ने अंदर जाकर के Pooja Bhatt के कान में डाल दी बात कि मेरी बॉडी शेम कर रहा है बुलडोजर ट्रक, लेकिन खुद ने क्या बोला। अब यहाँ पर आती है मनीषा, और मनीषा का ये वाला जो साइड है ना, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है कि वो सच का साथ दे देती है। किसने पंगे की शुरुआत करी, किसने क्या बोला, वो सारी बातें आकर के बताती है Pooja Bhatt के सामने भी। लेकिन Pooja Bhatt जो है वो सुनने के अभी मूड में है नहीं। Pooja Bhatt बनती बड़ी स्मार्ट है, लेकिन वो है एक नंबर की गधेड़ी, दो पैसे का दिमाग नहीं है Pooja Bhatt के अंदर। एक्चुअली मैं ना Pooja Bhatt का जब मैं चेहरा देखता हूँ तो मेरे मन में कई तरह के शब्द आते हैं, बट मैं कंट्रोल कर रहा हूँ क्योंकि मेरे वीडियोज़ जो हैं वो काफ़ी लोग टीवी पर भी लगा करके देखते हैं, तो फैमिलीज़ के बीच में उस तरह के शब्दों का प्रयोग करना थोड़ा उचित नहीं होगा। अदरवाइज आप मेरी भावनाएं समझ जाएं। जिस तरह से बेबिका, फलक और ये Pooja Bhatt, ये तीनों जब साथ में आते बात कर रहे हैं अविनाश के साथ, सच में मन ऐसा करता है कि चप्पल फेंक के दूं अविनाश के थोबड़े के ऊपर। मर्द के वेश में वो शिखंडी है, एक नंबर की चुगलखोर चाची। ये अविनाश कह रहा था पलक चली गई, अब जिया क्या करेगी। तो अविनाश वीकेंड का बारे में सलमान ने कहा था ना पलक चली गई है, तो अविनाश अब तुम किसके बारे में बात करोगे। ये Pooja Bhatt जो अक्सर जिया, आकांक्षा, इनमें तो सत्रह कमियां निकाल लेती है, लेकिन अविनाश में किसी ने एक भी कमी नहीं निकाली, किसी ने काउंटर नहीं करा कि अविनाश तू जब से आया था तब से तू पलक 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 ही कर रहा था। तूने एक दिन पहले पलक को बचाने के लिए दस हजार की करेंसी दी, अगले दिन तूने उसी को नॉमिनेट कर दिया। तो ये सडन फ्लिप, ये दोगलापन क्यों? इसके बारे में ना Pooja Bhatt कुछ बोलेंगी, इसके बारे में ना फलक कोई क्वेश्चन करेगी, और ना ही इसके बारे में सलमान खान ने कोई क्वेश्चन किया। लेकिन जिस तरह से ये अविनाश जिया को नॉमिनेशन के टाइम पर कह रहा था कि फलक आई तो फलक के साथ जाकर के बैठ गई, जबकि सबसे ज़्यादा फलक के साथ तो तू ही बैठा था, सबसे ज़्यादा फलक की बातें भी तूने करी, फलक को बचाने के लिए दस हज़ार की करेंसी भी तूने लुटाई, जिया ने तो नहीं दी थी। तो भैया ये दोगलापन है अविनाश का, लेकिन उस दोगलेपन को सब बड़े सफाई से इग्नोर कर रहे हैं, स्पेशली Pooja Bhatt और ये सच्चाई का साथ देने वाली पलक। अब जैसे अविनाश ने पिछले वीक पलक को नॉमिनेट कर दिया था, पलक उसकी एक्स गर्लफ्रेंड थी, बाहर का कनेक्शन था, उसी तरह से अविनाश ने यहाँ पर पहली ही फुर्सत में जिया को नॉमिनेशन में डाल दिया, और जिया जो है वो इस बात से काफ़ी हर्ट भी हैं। बट मेरा मानना है कि बोया पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से पाए। जिया को भी बहुत ज़्यादा वो था ना एक भरोसा, और जिया ने बोला भी ड्यूरिंग that nomination task की पहले से बात करी थी, आई गॉट you back. तो जैसे ही अविनाश को क्लिक हुआ, अरे ये तो यार बाहर की जो सेटिंग उसकी पोल पट्टी खोल रही है, तो उसने बोल दिया अविनाश ने नहीं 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 डेढ़ सौ कान लगे हैं, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला था, जबकि बाहर से सब प्लान करके आए थे। अब वो पूरी प्लानिंग हो गई है बैकफायर, क्योंकि अल्टीमेटली बिग बॉस में हर कोई सेल्फिश होता है। और मैं देखना चाहूँगा कि ये Pooja Bhatt और स्पेशली ये फलक जो कि ब्लाइंड ट्रस्ट कर रहे हैं अविनाश के ऊपर। अविनाश एक ऐसा इंसान है जो सबसे पहले अपने दोस्तों को, अपने साथ वाले लोगों को ही अंडर the bus कर देता है, बस के नीचे फेंक देता है। पिछले बार उसने पलक, इस बार उसने जिया। अब अगले वीक देखते हैं कि वो फलक को, पूजा को या साइरस का नाम देगा या नहीं देगा। I don't think कि वो दे पाएगा, क्योंकि उसमें दम ही नहीं है। अब दूसरी तरफ हम देखते हैं तो अभिषेक है, ये जिया है जो कि ऑलरेडी काफ़ी हर्ट थी, अब उसे इस तरफ थोड़ा सहारा मिल रहा है। और इसी तरफ है आकांक्षा। आकांक्षा इस एपिसोड में जेड के साथ बैठ करके पारस के साथ क्या था क्या नहीं, पारस ने काफ़ी धज्जियां उड़ाई थी इसके कैरेक्टर की, वो जूते का बिल या कपड़ों का बिल वगैरह, फिर पारस ने या माहिरा के साथ प्यार की पींग लड़ानी शुरू कर दी, मेरे को टच वगैरह ऐसा कुछ पसंद नहीं। तो आकांक्षा जो रहती है वो अपना वहाँ पर साइड वगैरह कुछ क्लियर कर रही थी। वहीं जेड हबीबी जो रहता है वो कभी उसके बाबू मनीषा के साथ तो कभी वो जिया के साथ जाकर के बैठ जाता है। जेड जो है ना, जैसे कि मैंने ऑलरेडी कहा कि वो अपना कैसेनोवा वा, वाला पार्ट प्ले कर रहा है, उसे गेम वगैरह का कोई समझ वगैरह तो है नहीं और कोई उसे नॉमिनेट भी नहीं कर रहा है क्योंकि किसी से वो पंगा ले ही नहीं रहा, क्योंकि वो तो वहाँ प्यार बांटने आया है, पगले वो तो प्यार बांटने आया है ना। तो यही सब कुछ थी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। इसके अलावा घर में नॉर्मल जो होता रहता है कोने कोने पकड़ के कभी बेबिका मनीषा उसे जेड के बारे में बात करना, इसके बारे में बात करना, वहीं अभिषेक से सॉरी बुलवा देती Pooja Bhatt. अभिषेक ने कुछ औकात वगैरह ऐसे कुछ बोल दिया था, अभिषेक से तो सॉरी बुलवा दिया, बट what about Bebika, उसको तो ब्लाइंडली सपोर्ट करती जा रही हैं। और एक जो बात अक्सर कही जाती है ना कि अन्याय को देखकर चुप रहने वाले लोग और बड़े अपराधी होते हैं। और बिग बॉस के तो हर सीजन में ये परंपरा है ना कि जो बंदा या बंदी गलत जाती है उसे वहीं के वहीं दबा देने के बजाय उस घटिया इंसान को और ज़्यादा पेम्पर, सपोर्ट, प्रमोट सब करते हैं। और जिस तरह से बेबिका को क्लीन चिट दे दी, प्रमोट कर दिया सलमान ने, तो सलमान की देखा देखी Pooja Bhatt, साइरस, ये फलक और अविनाश, इन लोगों के लिए तो भैया बेबिका सबसे महान है। इनफैक्ट एपिसोड के स्टार्ट में जब जेड से ये पूजा बात करती है तो पूजा क्या बोलती है, बेबिका डॉक्टर है, इंटेलिजेंट है, घंटा इंटेलिजेंट है। जेड ने काफ़ी अच्छे पॉइंट रखे थे, वो स्नैप करके जाती है, हर चीज़ को नेगेटिव ले लेती है, हर चीज़ को वो बंदी नेगेटिव लेती है, खुद वो लोगों के पीठ पीछे और सामने बदतमीजी से बात करती है, लेकिन उसे कोई अगर कुछ बोल दे तो तुरंत उसके अंदर के कार्ड निकल आते हैं। फिर वो बोलती है लोग मेरे बारे में ऑब्सेस्ड हैं, ये हैं, वो हैं, ये हैं, वो हैं। तो बिग बॉस के मेकर्स क्या प्रमोट कर रहे हैं, कैसा कल्चर प्रमोट कर रहे हैं, ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। अगर इतनी सारी चीज़ें देखकर भी आपको Pooja Bhatt समझदार लग रही है, Avinash Sachdev समझदार लग रहा है और फलक समझदार लग रही है, तो बेटर होगा अपने दिमाग का आप चेकअप करवा लें, क्योंकि ये तीनों के तीनों एक नंबर के चुगलखोर चाची बन चुके हैं। चाची 420 का टैग मिलना चाहिए Pooja Bhatt को, जो कि एक ही साइड की कहानी सुनती है और अपना वर्डिक्ट बना लेती है। बेबिका तो एक नंबर की नल्ली है भैया, वो अगर डॉक्टर है तो वो डॉक्टर के नाम पर कलंक है, वो अगर एस्ट्रोलॉजर है तो वो एस्ट्रोलॉजर के नाम पर कलंक है, और वो अगर महिला है, जो कि लगती तो कहीं से कहीं तक नहीं है, महिला का शरीर ज़रूर होगा, लेकिन महिला के शरीर में क्या पता भैया वो एक कुछ और ही पदार्थ उसके अंदर पैदा हो चुका हो, क्योंकि महिलाओं वाले लक्षण तो नहीं है उसके अंदर। हाँ, महिलाओं वाले कार्ड वो तुरंत खेल लेती है, महिलाओं की तरह नाचती भी है नॉमिनेशन टास्क में, लेकिन अगर उसका कोई नाम ले ले तो वो रोने लगती है, किसी और बंदे का नाम आ जाए नॉमिनेशन में तो वो डांस करने लगती है। किसी को कुछ भी बोल सकती है, लेकिन सामने से कोई कुछ बोलते तो अरे यार यहाँ बर्थडे भी नहीं सेलिब्रेट करने दे रहे हैं, ये भी नहीं करने दे रहे हैं, बताओ मेरे दुश्मन कम थे जो एक और बढ़ गया। और इस बेबिका के प्यार में पगला चुकी हैं Pooja Bhatt. कैसे कैसे वो बातें कर रही थी, उसने एक्चुअली में कल के एपिसोड की यानी वीकेंड का वार की कुछ बातें उसने नॉमिनेशन के टाइम पर भी रख दी कि आपको ये बेबिका पसंद तो है नहीं, लेकिन उसका केक क्यों खा रहे थे। केक क्या बेबिका का बाप देखे गया था क्या? केक तो बिग बॉस की तरफ से आया था ना। आप देखें कितनी छोटी सोच है, इसकी Pooja Bhatt की। Pooja Bhatt अगर इन चीज़ों को इतना महत्व देती हैं कि जो इंसान आपको पसंद नहीं है आप उसका दिया हुआ केक कैसे खा गए, तो Pooja Bhatt आपको आलिया पसंद नहीं है तो आपने आलिया का हाथ का बनाया हुआ खाना क्यों खा लिया? आपको अगर अभिषेक पसंद नहीं था तो आपने उसको हार्ट क्यों दिया, आप क्यों उसके गले वगैरह मिली? तो Pooja Bhatt ना अपने हिसाब से रूल बनाती है, अपने हिसाब से रूल बिगाड़ देती है। इतनी छोटी, इतनी मतलब घटिया बात कि भाई वो बर्थडे था तो वो केक लेकर के आई थी, अगर Pooja Bhatt को इतना था तो फिर वहीं के वहीं स्टैंड लेना था ना कि बेबिका तू अपना केक इन इन लोगों को मत खिला, और वहीं के वहीं बोल देती। मतलब आप देख लें, ये हैं बॉलीवुड के सोकल सेलिब्रिटीज जो कि छोटी छोटी बात के ऊपर आपको पसंद नहीं थी तो आपने केक क्यों खाया उसका। वाह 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 वाह, कितनी मतलब घटिया सोच है Pooja Bhatt जैसी बेवड़ी की, ड्रगिस्ट की। और ऐसे लोगों को लोग पूजा जी, पूजा जी, घंटा पूजा जी है। पूजा जी के बाप महेश भट्ट ने उसको रिया चक्रवर्ती को अच्छी ट्रेनिंग देकर के सुशांत के घर में बिठा दिया। अब अगर मैं बोल दूं कि महेश भट्ट, रिया और ये Pooja Bhatt ये सारे के सारे मिल करके सुशांत के हत्यारे हैं तो कई लोगों को बहुत बुरा लगेगा। तो महेश भट्ट क्या है, बॉलीवुड माफिया, ड्रगिस्ट है साला, थर्ड क्लास पिक्चर बनाता है, समाज को बिगाड़ने की कोशिश करता है। लेकिन देखो सलमान को, बिग बॉस को, महेश भट्ट, ये महेश भट्ट ही था ना जिसने सनी लियोनी को वो बिग बॉस में आकर के ऑफर दे दिया था पिक्चर का, और सनी लियोनी इंडिया में आई। उसके बाद आप देख लें इंडिया में तो इतनी सारी पॉर्न फिल्में बनने लग गई हैं, ऐप बनने लग गई हैं। तो कैसे एक छोटी सी चीज़ ने पूरे समाज को बिगाड़ करके रख दिया है, ये चीज़ आप समझें और इस पर विचार भी करें और ऐसे लोगों को सपोर्ट करने से बच्चे, अपना तो यही कहना है, बाकी आप अपनी मर्जी के खुद मालिक हैं। चलिए इन्हीं बातों के साथ ये वीडियो मैं खत्म कर देता हूं। आप कमेंट करके बताइएगा आपको क्या लग रहा है कि कौन जाएगा इस वीक, जिया या आलिया? मेरे को तो यार लगने लगा है कि आलिया जाएगी, जिया शायद बच जाएगी, क्योंकि आलिया जो है वो शो में कोई कंट्रीब्यूशन वगैरह दे नहीं पा रही। हाँ, अनलेस पिछले वीक जैसे बेबिका ने गदर मचाया था, आलिया उस तरह का कोई गदर मचा दें, कोई कांड कर दें, एकदम से सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन जाए तो कुछ कह नहीं सकते। Otherwise Alia tata bye bye खत्म। और जिस तरह से चुगलखोर पंक्ति दिखाई है, चुगलखोर चाची वाला अंदाज दिखाया है अविनाश और कान की कच्ची Pooja Bhatt और फलक, इनके बारे में क्या है आपकी टिप्पणियां कमेंट करके अवश्य बताएं। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको भी लाइक जरूर कीजिएगा और कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब यदि आपने नहीं किया तो। मिलते हैं अगले वीडियो में। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.